बीच जयपुर से बड़ी खबर आ रही है, उसका रुख कर लेते हैं। रेजिडेंट हड़ताल को लेकर अब सख्ती के मूड में प्रशासन है। जयपुर जिला प्रशासन हुआ है पूरे मामले में सक्रिय और हड़ताली रेजिडेंट के मोबाइल नंबर, एड्रेस समेत लिया जा रहा है यहाँ पे समस्त रिकॉर्ड। यहाँ पर रेशमा के तहत प्रशासन शुरू कर सकता है सख्ती। और हालांकि चिकित्सा मंत्री डॉक्टर रघु शर्मा ने एक बार फिर से यहाँ पर अपील की है कि रेजिडेंट से तत्काल काम पर लौटने की अपील की है, क्योंकि इस हड़ताल की वजह से मरीज जो है वो काफी परेशान हो रहे हैं। और इसी को देखते हुए चिकित्सा मंत्री ने कहा है कि रेजिडेंट जो है वो अपना हड़ताल खत्म करे और तत्काल प्रभाव से वो अपने काम पर लौटे, क्योंकि लगातार वो तीसरे दिन, आज तीसरा दिन हड़ताल पर है, लगातार अपनी मांगों को लेकर अड़े हुए हैं। और चिकित्सा मंत्री ने यहां पर आश्वासन भी दिया है कि उनकी मांगे जो है वो मांग ली जाएंगी और यहां पर जो हड़ताल है उसे खत्म करके वो अपने काम पर लौटे। तो देखिए, जयपुर जिला प्रशासन हुआ है इस पूरे मामले में सक्रिय। तो रेजिडेंट हड़ताल को लेकर अभी सख्ती के मूड में है, क्योंकि लगातार वो अपनी मांगों को लेकर अड़े हुए हैं। और यहां पर चिकित्सा मंत्री ने कहा है कि हड़ताल खत्म करें और काम पर लौटे। रेशमा के तहत प्रशासन शुरू कर सकता है सख्ती। और यहां पर आपको बता दें कि चिकित्सा मंत्री ने एक बार फिर यहां पर अपील की है, रेजिडेंट से तत्काल काम पर लौटने की अपील की गई है, क्योंकि लगातार वो अपनी मांगों को लेकर अड़े हुए हैं कि उनकी मांगे जो हैं उन्हें पूरा किया जाए, क्योंकि 4 सूत्री मांगों को लेकर लगातार वो हड़ताल कर रहे थे। इससे पहले भी वो हड़ताल पर थे और अब जो उनकी मांगे हैं लगातार उसी को लेकर वो अड़े हुए हैं। हमारे सहयोगी विकास हमारे साथ जुड़ गए हैं। विकास, क्योंकि यहाँ पर चिकित्सा मंत्री ने पहले आश्वासन दे दिया है, उसके बाद भी जो रेजिडेंट डॉक्टर हैं अभी भी हड़ताल पर बने हुए हैं।
देखिए चांदनी, आश्वासन नहीं है, चिकित्सा मंत्री ने लिखित में समझौता करके लेटर देने की बात कही थी कल रात को, उसके बावजूद रेजिडेंट जो अड़े हुए हैं। उसके बाद में अब प्रशासन ने कल जिस तरह चिकित्सा मंत्री ने साफ कहा था कि जब तक मैं आपसे आग्रह कर रहा हूं और आग्रह करने के बाद में अगर आप नहीं मानते तो उस स्थिति में उनको सख्ती करना मजबूरी बन जाएगी। उसी सख्ती का परिणाम आज देखने को मिल रहा है। सुबह पहले से ही जो रेजिडेंट, हड़ताली रेजिडेंट, उनकी डेटा खंगाला जा रहा है, उनके बारे में डिटेल जो है प्रशासन की तरफ से ली जा रही है। पुलिस प्रशासन भी पूरे मामले एक्टिव मोड पे आ गया है और जितने भी हड़ताली जो रेजिडेंट है उनका पूरा डेटा लिया जा रहा है ताकि अगर कोई सख्ती बरतने की स्थिति बनती हो तो तत्काल प्रभाव से उनको उनसे संपर्क साधा जा सके। इसी के लिए पूरे ये कवायद की जा रही है ताकि किसी भी तरह की दिक्कतें जो मरीजों को आ रही है उसका समाधान कहीं ना कहीं निकाला जा सके। इसी बात को लेकर पूरी सख्ती जो है भर्ती की जा रही है। जी
बिल्कुल विकास, क्योंकि इसकी वजह से कहीं ना कहीं मरीजों को काफी दिक्कत हो रही है, वो काफी दूर दूर से आते हैं और यहाँ जब डॉक्टर्स नहीं मिलते हैं तो परेशानियों का सामना तो इन मरीजों को करना पड़ता है। विकास,
बिल्कुल मरीजों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है, लेकिन हालांकि अभी जो वैकल्पिक व्यवस्थाएं हैं, SMS की बात करें तो मेडिकल टीचर्स हैं, उन्होंने अपनी जो मोर्चा संभाले हुए हैं, लेकिन जिस तरह से मरीजों का दबाव है उस दबाव को देखते हुए जो रेजिडेंट्स का जो फ्लो होता है काम करने का वो बहुत काफी जरूरी हो गया है। इसलिए आग्रह किया जा रहा है सरकार की तरफ से भी कि जल्द से जल्द काम पर लौटे। उनकी मांगों को लेकर काफी गंभीर है प्रशासन और उसका सकारात्मक रूप के साथ जो रिजल्ट है वो भी निकाला जाएगा। जी
बिल्कुल विकास, क्योंकि जिस तरीके से अभी आपने यहाँ पर बताया कि वैकल्पिक व्यवस्था यहाँ पर की गई है मरीजों के लिए, तो क्या वो जो व्यवस्था की गई है वो इन मरीजों के लिए पर्याप्त है यहाँ पर?
देखिए, आप मान सकते हैं इस बात को, संसाधन है, अगर पूरे संसाधन नहीं होते हैं तो कहीं ना कहीं दिक्कतें आती है, लेकिन जिसको कह सकते हैं वैकल्पिक व्यवस्था के तहत मेडिकल टीचर्स है, सुपर स्पेशलिटी के रेजिडेंट है, उनको लगा करके काम चलाया जा रहा है। लेकिन जिस तरह से कह सकते हैं कि सामान्य तरीके से जो काम होता है उसमें कहीं ना कहीं दिक्कतें जरूर आ रही है। जी।
जी शुक्रिया इस पूरी जानकारी के लिए। तो देखिए लगातार यहाँ पर जो रेजिडेंट डॉक्टर हैं वो हड़ताल पर हैं और यहाँ पर चिकित्सा मंत्री ने यह भी कहा है कि वो हड़ताल खत्म करे और काम पर लौटे, क्योंकि इसकी वजह से मरीजों को काफी दिक्कत हो रही है, क्योंकि मरीज काफी दूर दूर से आते हैं। और यहाँ पर वैकल्पिक व्यवस्था की बात की जा रही है कि यहाँ पर वो व्यवस्थाएं की गई हैं जिससे अगर मरीज आता है तो उसे किसी तरह की कोई दिक्कत ना हो।